हेलो दोस्तों, welcome to KVS preparation. आज के इस वीडियो में हम अपने केमिस्ट्री का सेकंड पार्ट पढ़ने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, ये सेकंड पार्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, STATE OF MATTER. और सबसे पहले चीज कि जो पिछले वीडियो के क्वेश्चंस हैं उनको मैं आपको कराने के लिए कोशिश कर रहा हूं। और जो लोग भी आज पहली बार इस चैनल से जुड़ रहे हो वो लोग अपना डिटेल इस व्हाट्सएप नंबर पे अपने नाम और पोस्ट के साथ eight six three eight double zero eight eight three two Ankit sir का ये नंबर है, उन पे आप भेज सकते हैं अपनी पूरी की पूरी डिटेल। क्यों? क्योंकि आपको टाइम टू टाइम इसके रिगार्डिंग पूरी की पूरी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है, तो इस तरह से आप अपना पूरा का पूरा नंबर इस, इस नंबर पे, इस कॉन्टैक्ट नंबर पे अपना पूरा का पूरा नेम एंड पोस्ट, आप prt से हो या tgt से हो, उस पे भेज सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम लोग कल का जो हमारा सेशन था उसके क्वेश्चन आंसर कुछ हैं, पहले हम उनको करेंगे। इसी तरह से आपको ऐसे ही कंटिन्यू हर वीडियो में मिलता रहेगा। उसके बाद हम फिर कंटेंट करेंगे। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। तो जैसा कि हमारा पहला आ, हमारा सिलेबस जो है वो मैं आपको बता दूं, तो हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें मैटर, और अभी हम मैटर ही पढ़ रहे हैं। मैटर के साथ साथ आज अगर आप देखोगे तो हम गैस एंड लिक्विड एक स्टेट पढ़ेंगे, जिसमें साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि क्या इनकी क्वालिटीज होती है, एंड सॉलिड की भी हम क्वालिटी देखेंगे आज के वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। कल हमने क्वेश्चन पढ़ा था मैटर। अब यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, which of the following are matter, नीचे दिए गए कौन सी चीजें मैटर हैं। तो मैंने आपको एक सिंपल वे में बताया था कि जो भी चीज इस यूनिवर्स में एग्जिस्ट करती है, मतलब सीधी भाषा में everything is made up of matter. मैंने हमने कल पढ़ा था कि everything is made up of matter. तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हमें कुछ निकालने की जो चीज बनी है किसी भी चीज से सिवाय, जैसे कि यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे दिया गया है विचार, जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, थॉट्स, सॉरी इंग्लिश में क्या कहते हैं, थॉट कहते हैं। तो थॉट जो होता है वो किसी मैटर से नहीं बना होता है। कुर्सी मैटर है, वायु यानी एयर जो है वो मैटर है, लब जो है वो मैटर नहीं है। जो मैं आपके सामने घेर रहा हूं ये चीजें मैटर नहीं है। स्मेल जो होती है ये मैटर नहीं होती है, ध्यान दीजिएगा, स्मेल जो होती है वो मैटर नहीं है, ठीक है, सॉरी स्मेल मैटर है, बट हेट, हेट जो है वो मैटर नहीं है। हेट का मतलब होता है अंदर की भावनाएं होती हैं, वो सब चीजें जिसे हिंदी में घृणा बोलते हैं, ये मैटर नहीं है। बादाम आपकी मैटर है, विचार मैटर नहीं है, शीत जो होती है वो भी मैटर है, नींबू पानी मैटर है, इत्र की सुगंध भी क्या है, मैटर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक गैसियस फॉर्म की मैटर है। और इसी तरह से हमने पढ़ा था कि जो गंध होती है यानी स्मेल जो होती है वो भी गैसियस फॉर्म की मैटर है। तो आपको पता चला कि इनमें से कौन-कौन सा मैटर नहीं है। मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहता हूं कि इनमें से सबसे पहला हमारा मैटर ये नहीं है, लव जिसे बोलते हैं, स्नेह जो दिया गया है, फिर उसके बाद हमारा हेट मैटर नहीं है, थॉट मैटर नहीं है, और सारी की सारी चीजें हमारी क्या है, मैटर हैं। जैसे लव और हेट एंड थॉट, ये तीनों चीजें मैटर नहीं है, बाकी सारी जितनी चीजें हैं वो सब की सब क्या है, मैटर हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। कल हमने इस चीज पे डिस्कस भी किया था कि जिस चीज के पास पार्टिकल्स होता है, फिर हमने पार्टिकल्स की कई सारी प्रॉपर्टी भी पढ़ी थी, कैरेक्टरिस्टिक भी पढ़ा था, उस पर भी क्वेश्चंस हैं, उनको भी ध्यान से देखते हैं हम लोग। दिया गया है, अब देखो यहाँ पे क्या दिया गया है, give reason for the following observation, the smell of a hot sizzling food reaches you several metres away. अगर आप बहुत ज्यादा दूर भी हो तब भी आपके गर्म खाने की जो महक होती है वो पहुंच जाती है, but to get the smell from cold food you have to go close. ऐसा क्यों होता है, इसका एक आपको रीजन देना है। तो बहुत सीधी भाषा में आपने पढ़ा था कि जो पार्टिकल्स के, सॉरी मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं, मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं, कल मैंने एक कैरेक्टरिस्टिक बताई थी कि ये कंटिन्यूअसली मूविंग करते हैं। क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली जो होते हैं वो मूव करते हैं। तो इस वजह से जो गैस के पार्टिकल होते हैं, अब ध्यान से सुनिएगा, जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं इनके बीच में जो अट्रैक्शन होता है, अट्रैक्शन का बॉन्ड होता है वो बहुत कम होता है। इसलिए जब ये हॉट होते हैं, अब ध्यान सुनिए कि जब इनको हम गर्म करते हैं, या कह सकते हो खाने को, खाना जब गर्म होता है तो उसकी जो वाष्प होती है, वेपर होती है, वो गर्म होने के कारण उसके बीच के जो पार्टिकल्स होते हैं उन पार्टिकल्स के बीच में बॉन्डिंग बहुत कम हो जाती है, जिससे वो फैलना शुरू हो जाते हैं। और जब ये ठंडे होते हैं तो इनके बीच में बॉन्डिंग जो होती है अट्रैक्शन की, वो क्लोज आ जाती है, जिससे वो सिकुड़ जाते हैं। इसलिए हमें क्लोज जाना पड़ता है। और जब हम उस खाने को गर्म करते हैं, कोई भी खाना है आपके बाउल में और उसको जब हम गर्म करते हैं, इस खाने को जब हम गर्म करते हैं तो इसकी जो पार्टिकल्स होते हैं वो वेपर के रूप में फैलना शुरू कर देते हैं। और फैलने के कारण, फैलने के कारण इसकी जितनी भी स्मेल, ऐसे ऐसे आपकी मान लो कुछ पार्टिकल्स हैं उसके स्मेल निकल रही है इस वेपर से, तो ये स्मेल दूर तक जाती है, ठीक है। तो जो पार्टिकल्स होते हैं गैस के, वो जब हम गर्म करते हैं तो और ज्यादा उनके बीच में गैप बनने लगता है, जिससे वो बहुत दूरी तक फैलने लगते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। दिया गया है स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट जाता है, पानी काट पाता है। सिंपल लिखा गया है, a dry, a diver, a diver is able to cut through water in a swimming pool, pool. Which property of matter does this observation show? कौन सी प्रॉपर्टी इस मैटर को, आ, मतलब ऑब्जर्वेशन को शो करती है मैटर की? तो मैटर की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी, ध्यान सुनिएगा, एक प्रॉपर्टी आपको बताया गया था कि जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के वो कंटिन्यूअसली मूव करते हैं, उनके बीच में अट्रैक्शन होता है। तो पानी के जो बीच का पार्टिकल का अट्रैक्शन होता है, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहता हूं, हमने कल तीन प्रॉपर्टी पढ़ी थी, ठीक है।
जो आपके सामने है। लिखा गया है क्या, इनके मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच स्पेस होता है। दूसरा हमने पढ़ा था कंटिन्यूअसली मूव करते हैं, एंड तीसरा हमने पढ़ा था अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। तो पानी जो गोताखोर काट पाता है, जो भी डाइवर होता है, वो जो रिवर का पानी होता है ना, वो इसलिए उसे काट पाता है क्योंकि उनके बीच का जो पानी के बीच के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में स्पेस पाया जाता है और वो मूव करते हैं कंटिन्यूअसली जो पानी के पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। और अट्रैक्शन थोड़ा कम होता है बजाय सॉलिड के, सॉलिड में काफी ज्यादा होता है, ठीक है। और इस अट्रैक्शन को हम टेम्परेचर और प्रेशर के रूप में मेंटेन कर सकते हैं, बढ़ा या घटा सकते हैं इस अट्रैक्शन को, ठीक है। तो हमारे क्वेश्चन का जो जवाब होगा दोस्तों, ठीक है, हमारे क्वेश्चन का जो जवाब होगा वो क्या होगा कि पार्टिकल के बीच में क्या पाया जाता है, स्पेस पाया जाता है। दूसरी चीज वो कंटिन्यूअस मूव करते हैं। तो सबसे पहली जो ऑब्जर्वेशन होगी वो होगी पार्टिकल्स के बीच में, किसी भी मैटर के पार्टिकल के बीच में क्या पाया जाता है, स्पेस पाया जाता है, इसलिए गोताखोर उस पानी को काट पाता है। आगे दिया गया है पदार्थों के कणों की क्या विशेषताएं होती हैं, what are the characteristics of the particles of matter. तो सारी विशेषताएं जो हैं वो आपके सामने मैंने बता दी। ये तीन विशेषताएं हैं जो कल हम लोगों ने डिस्कस करी थी काफी एग्जाम्पल्स के थ्रू, क्या क्या इसकी प्रॉपर्टी होती है। तो उनके बीच में स्पेस पाया जाता है, कंटिन्यूअसली मूव करते हैं एंड अट्रैक्ट ईच अदर होते हैं। तो ये तीन विशेषताएं हैं जो आपके सामने लिखी गई हैं, इसको ध्यान से समझिएगा और आप लोग अपनी कॉपी में नोट्स बनाते रहिए जो कि आपको बहुत फायदे करेगा। जैसे कल हमने सिंपल क्या पढ़ा, मैटर क्या है या मैटर किससे बना है, तो एवरीथिंग is in matter. जैसे कुछ इंडियन फिलोसोफर होते हैं, उन्होंने पांच चीजों से बताया था कि हमारी जो बॉडी होती है, हमारा जो आ, शरीर होता है, ये किससे बना होता है। हमारी जो बॉडी होती है पांच तत्वों से मिलकर बनी होती है। कौन कौन से? तो हिंदी में कहा जाता है क्षिति जल पावक गगन शरीरा। तो क्षिति का मतलब होता है पृथ्वी, ठीक है, क्षिति का मतलब होता है पृथ्वी यानी अर्थ, ठीक है। उसके बाद एक हमारा जल, जिसे वाटर बोलते हैं इंग्लिश में, तो क्षिति जल पावक, पावक मतलब होता है आपकी आग, ठीक है। गगन का मतलब होता है आकाश, मतलब आपका स्काई होता है, ठीक है। और उसके बाद समीरा, समीरा का मतलब होता है हवा। तो इन पांच तत्वों से मिलकर बना है। हमारे देश में जो इंडियन फिलोसोफर थे ना, वो बहुत पहले इन सारी चीजों को बता चुके थे और बाद में ये सारी चीजों को अभी आप जब पढ़ोगे, लास्ट टाइम मैं आपको जब चैप्टर का कंक्लूजन दूंगा, तो अब जाके पांच STATE OF MATTER डिसाइड हुए हैं, जिसमें बोस आइंस्टाइन करके एक मैटर आया है, ठीक है, बोस का जो पार्टिकल्स होता है, और इस तरह से हमारे जो मैटर्स आए हैं वो आपके सामने स्टेट्स सॉरी सॉलिड, लिक्विड और गैस तो है ही, साथ में दो और आए हैं जिसमें एक प्लाज्मा है और एक बोस वाला है, उस तरह से पांच हो गए हैं। तो हमारे इंडियन फिलोसोफर ने पहले ही बता दिया था कि ये पांच लोग हैं जिनसे हमारी बॉडी बनती है, ठीक है।
तो पांच तत्वों के बारे में बताया गया था, ठीक है। तो मैटर के ये हमने पढ़ा था कि मैटर में जो होता है पार्टिकल्स पाए जाते हैं, पार्टिकल्स की क्या विशेषताएं होती हैं वो आपके सामने ये हैं। कुछ सॉलिड में स्पेस बहुत कम रहता है, लिक्विड में उससे कम स्पेस होता है एंड गैस में बहुत कम, गैस में बहुत ज्यादा स्पेस होता है, ठीक है। और उसी तरह से कंटिन्यूअसली मूविंग सॉलिड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज्यादा मूव नहीं कर पाते हैं, लेकिन जो लिक्विड में होंगे यानी कि पानी में होंगे वो उससे ज्यादा मूव करेंगे सॉलिड की बजाय, और जो गैस में होंगे वो सबसे ज्यादा मूव करते हैं। और अट्रैक्शन की बात करें तो सॉलिड में सबसे ज्यादा अट्रैक्शन होगा, लिक्विड में उससे कम होगा और गैस में सबसे कम अट्रैक्शन होता है पार्टिकल्स के बीच में। क्लियर? आगे देखते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है STATE OF MATTER। तो the matter around us exist in the three different states, states, states. तो आप समझिएगा इस चीज को कि जब तीन डिफरेंट अवस्थाओं में हमारे पास मैटर पाए जाते हैं जो भी हमारे चारों तरफ स्थित हैं, ठीक है। नंबर फर्स्ट क्या है? Solid, second liquid, third gas, ठीक है। अब सॉलिड क्या होता है थोड़ा सा जानते हैं, बहुत अच्छे से समझिएगा, थोड़ा सा डीप में समझते जाइएगा क्योंकि मैं लिखा बहुत कम हूं, समझा रहा हूं आपको बहुत ज्यादा, उस चीज पे ध्यान दीजिएगा। Solid have a definite shape, comparison कीजिएगा क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपका स्टेटमेंट के थ्रू आता है। डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज, मतलब इनकी बाउंड्रीज भी जो होती है वो फिक्स होती है, इनका आकार भी फिक्स होता है, एंड फिक्स्ड वॉल्यूम, और उनका आयतन भी जो होता है वो फिक्स होता है। मैंने कल आपको बताया था कि मैटर जहां नाम आ जाएगा मैटर, सुनिए ध्यान से, जहां नाम आ जाएगा मैटर वहां दो चीजें आपको पक्का मिलेंगी। एक मिलेगा वॉल्यूम, जिसे हिंदी में आयतन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? आयतन बोलते हैं। दूसरा मिलेगा आपको मास, जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं? द्रव्यमान बोलते हैं, ठीक है। और मैंने एक फार्मूला भी बताया था, वो क्या बताया था? द्रव्यमान बराबर आयतन मल्टीप्लाई बाई घनत्व, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो द्रव्यमान को इंग्लिश में कहते हैं mass is equals to volume into density. तो ये हमने एक आपको फार्मूला बताया था, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये फार्मूला, इसको अपने पास बहुत ध्यान से रखिएगा क्योंकि इस पे क्वेश्चंस भी आएंगे और आने की पूरी पूरी चांसेस है। तो सिंपल आपको समझ में आया, सॉलिड में तीन चीजें होती हैं, हर चीज में तीन चीजें होती हैं, जैसे शेप हुई, बाउंड्री हुई एंड फिक्स वॉल्यूम हुआ। तो सॉलिड की सबसे बड़ी चीज क्या होती है कि इसका शेप एंड बाउंड्री हमेशा फिक्स होती है और इसका वॉल्यूम भी फिक्स होता है, ये सब तीनों फिक्स होते हैं। बट जब हम लिक्विड स्टेज में जाएंगे, और सबसे बड़ी चीज यहां भी ये भी समझिएगा कि जब हम इस पे फोर्स लगाएंगे या प्रेशर डालेंगे, दोनों चीज मैं समझा रहा हूं, बहुत ध्यान से समझिएगा। फोर्स की कंडीशन या जब प्रेशर की कंडीशन होगी तो सॉलिड किस तरह से बिहेव करेगा। तो सॉलिड के पार्टिकल्स, चूंकि पिछली कल के वीडियो के से कनेक्ट कराइएगा, सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं वो अट्रैक्ट टू ईच अदर काफी ज्यादा होते हैं, मतलब एक दूसरे के काफी करीब करीब होते हैं, इसलिए ये अपने शेप को चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लो एक गुब्बारा, ठीक है, गुब्बारे में आपने हवा भर दी तो गुब्बारे को जब इधर से प्रेस करोगे तो उसका शेप इधर बदलेगा, लेकिन आप जब इसको प्रेस करोगे, पेन को मान लो आप यहां से फोर्स कर रहे हो, तो पेन अपना शेप नहीं चेंज कर सकते क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफी ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछता है कि सॉलिड को जब हम प्रेशर या फोर्स डालते हैं तो वो टूट क्यों जाता है, क्यों? उसका रीजन है क्योंकि इस सॉलिड के जो पार्टिकल्स होंगे ये क्या करेंगे, एक दूसरे को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे और मूविंग जो क्वालिटी होती है कंटिन्यूअसली मूविंग की, वो बहुत कम होती है। इसकी वजह से ये क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। तो जैसे ही हम इस पे फोर्स या प्रेशर डालेंगे ये टूटना शुरू कर देते हैं, तुरंत टूट जाएंगे, मतलब ये टूट के किनारे हो जाएंगे और अपनी चीजों में फिर वापस नहीं बन सकते हैं। ये क्वालिटी होती है इनकी, यानी हम इन पे फोर्स अगर थोड़ा लगाओगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता इनको। जब इनके रिजिडिटी से, देखो एक शब्द क्या आया, रिजिडिटी, दृढ़ता, जिसे हिंदी में बोलते हैं दृढ़ता, इसीलिए इन्हें दृढ़ कहा जाता है, रिजिड बॉडी कहा जाता है। सॉलिड जितनी होती हैं वो क्या कहलाती हैं, रिजिड बॉडी कहलाती है। इसी तरह से जो रिजिडिटी होती है, ये जब तक इनकी ये क्षमता होती है रिजिडिटी की तब तक ये होती हैं, और इसी वजह से जब इनकी रिजिडिटी की क्षमता से ज्यादा इस पे फोर्स लगा दिया जाता है तब ये क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं और अपना शेप ही चेंज कर देते हैं। मतलब जब टूट जाएंगे तभी शेप चेंज करेंगे, जब इनकी बाउंड्री खंडित हो जाएगी तब ये शेप चेंज करेंगे, ठीक है। तो फोर्स और प्रेशर जब हम इन पे अप्लाई करते हैं तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये जब हमारा फोर्स और प्रेशर इनकी रिजिडिटी से यानी इनकी इलास्टिसिटी से बहुत ज्यादा हो जाता है, वैसे तो इलास्टिसिटी इनके अंदर पाई ही नहीं जाती है क्योंकि इनके पार्टिकल मूव नहीं करते हैं, इनके पार्टिकल अट्रैक्ट ईच अदर बहुत ज्यादा होते हैं, इसीलिए इन पे प्रेशर जब हम डालते हैं तो ये क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। इसको भी नोट कीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं लिक्विड की क्या क्वालिटीज होती हैं। तो जैसा कि आपको पता है सॉलिड, लिक्विड, गैस, तो अगला हमारा लिक्विड। लिक्विड क्या होता है, liquid have no definite shape. मतलब हमने पढ़ा कि सॉलिड के पास क्या-क्या चीजें मिली थी, अब यहीं से याद करने वाली चीजें होती हैं। मैंने आपको कल समझाया था कि फिजिक्स केमिस्ट्री बड़ी बेवफा है, सुबह रात को डरो दिन में सफा है। तो डेफिनेट का मतलब क्या हो गया, निश्चित, और इसके पास डेफिनेट शेप होता है, ध्यान से पढ़िएगा। और इसके पास क्या एक चीज होती है, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, ऐसे ही पढ़ा जाता है कंपैरिजन करते, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। एक और चीज मैंने बताया कि इसके पास जो बाउंड्रीज होती हैं, बाउंड्रीज जो होती हैं, ठीक है, बाउंड्रीज जो होती हैं वो भी क्या होती हैं, फिक्स्ड होती हैं। तो ये आपको ध्यान देना है, बाउंड्रीज जो होती हैं वो क्या होती हैं, फिक्स्ड होती हैं। लिक्विड में क्या होता है, लिक्विड में डेफिनेट शेप नहीं होता है, ठीक है, इसमें डेफिनेट शेप नहीं होता है, नो डेफिनेट शेप। बट इसमें एक चीज और है, इसमें एक चीज क्या है कि जिस तरह से इसका वॉल्यूम फिक्स होता है उसी तरह से इसका भी वॉल्यूम क्या होता है, फिक्स्ड होता है। तो ये कॉमन चीज है और ये डिफरेंट चीज है कि इसमें डेफिनेट शेप होता है, इसमें डेफिनेट शेप नहीं होता है। चलिए समझते हैं एग्जांपल से। जैसा कि आप देख पा रहे हो, नो डेफिनेट शेप का मतलब ये होता है कि कहा जाता है ना, पानी का एक क्वालिटी होती है, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें रख दिया जाए लगे उसके जैसा। तो इसकी क्वालिटी क्या है कि जिस चीज में रख दोगे बिल्कुल उसी तरह से बन जाता है। इसलिए कहा जाता है इंसान को पानी की क्वालिटी की तरह होना चाहिए। आप जिस माहौल में जाओ उस माहौल में ढल जाओ, आप ये मत दिखाओ कि आप इतने इंटेलिजेंट हो या आप इतने आ, कहा जाता है ना, चुप रहने की एक बड़ी अच्छी क्वालिटी होती है कि इंसान को पता चलता है कि पता ही नहीं चलता है कि आप कितने होशियार हो या आप कितने मूर्ख हो, अगर आप चुप हो किसी भी जगह पे। लेकिन आपको हर जगह चुप नहीं रहना होता है, ये भी जरूरी है, ठीक है। चलिए, तो पानी का सबसे बड़ी क्वालिटी क्या होती है कि ये डेफिनेट शेप का नहीं होता है, जिस बर्तन में रख दिया जाता है उसी का आकार ये क्या कर लेता है, पकड़ लेता है। तो इस पानी का आकार अगर देखोगे, जैसे पेन को इस पेन रखो या बाल्टी में रखो, रहेगी वो पेन उसी आकार में, लेकिन पानी को इसमें रखोगे तो बिल्कुल देखो ग्लास भर गई, लेकिन जब इसी पानी को हम एक बाल्टी या मग में रखेंगे तो वो उसकी तली तक रह जाएगा, क्योंकि इस पानी का वॉल्यूम, वॉल्यूम जो होता है वो फिक्स्ड होता है। इसी की वजह से जब हम उस पानी को एक बीकर में रख रहे हैं तो उसके तली तक ही रह जा रहा है, वॉल्यूम फिक्स होने के नाते, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे शेप डेफिनेट नहीं होता, वॉल्यूम क्या होता है वो फिक्स्ड होता है, ठीक है। अब आती है बात कि जब हम इस पानी को टेम्परेचर देते हैं, ध्यान से सुनिएगा, तीन चीजें होती है, टेम्परेचर देना, प्रेशर करना, यही कॉम्प्रेसिबिलिटी हम पढ़ेंगे जब अभी सॉलिड, सॉरी गैस की स्टेज पढ़ेंगे। प्रेशर देना और टेम्परेचर देना और इस पे फोर्स लगाना। तो फोर्स का काफी ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन टेम्परेचर दोगे, टेम्परेचर दोगे तो ये क्या होता है, ये इवेपोरेट होना शुरू होता है, मतलब अपनी स्टेज को बदलना शुरू कर देता है। इवेपोरेशन, टेम्परेचर से हम इसकी स्टेज को बदल सकते हैं। अभी जब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे तो हम यही पढ़ेंगे कि क्या मैटर जो होते हैं वो अपनी स्टेट को चेंज कर सकते हैं, मतलब सॉलिड टू लिक्विड हो सकते हैं, लिक्विड टू गैस हो सकते हैं, या डायरेक्ट सॉलिड टू गैस हो सकते हैं, या liquid direct gas to solid हो सकते हैं। इस तरह के क्या-क्या प्रोसेस होती हैं, उस प्रोसेस का क्या नाम होता है, उस सब को हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो जब हम टेम्परेचर देते हैं, प्रेशर देते हैं और फोर्स देते हैं, तो इसके शेप तो डेफिनेट होता नहीं है, तो इस किसमें चेंज करेंगे हम, इसके वॉल्यूम में चेंज लाना शुरू करते हैं, क्योंकि डेफिनेट तो शेप होता नहीं है और शेप जो होता है उसमें कोई चेंज भी नहीं आ सकता है। और जब हम सॉलिड में प्रेशर देते हैं या फोर्स लगाते हैं तो उसके शेप में चेंज आ जाता है, वॉल्यूम उसका आप नहीं बदल पाओगे। समझ में आ रही बात? अब यहाँ भी वॉल्यूम कैसे बदलेगा, जब आप गर्म करोगे तो ये इवेपोरेट हो जाएगा, तो इसका वॉल्यूम कम होता जाएगा। समझ में आ रही बात? तो इस तरह से जो चीजें हैं वो आपको कंपैरिजन करके पढ़नी है, क्योंकि हमारे कंपटीशन के एग्जाम में ऐसी ही चीजें पूछी जाती हैं। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखते हैं हमारा गैस। तो गैस क्या होता है उसके बारे में देखते हैं। तो जैसा कि लिखा गया है गैसेस आर हाईली कॉम्प्रेसिबल। मैंने आपको बताया ना प्रेशर वाला शब्द है, प्रेस, प्रेस मतलब दबाना, मतलब गैसेस जो होती हैं वो काफी उच्च गुणवत्ता की, इनको संपीड़ित, हिंदी में संपीड़ित कहा जाता है, कॉम्प्रेसिबल का मतलब होता है संपीड़ित कहा जाता है। तो gases are highly compressible as compare to solids and liquids. तो जो गैसेस होती हैं वो सॉलिड और लिक्विड्स के कंपेयर में काफी ज्यादा कंप्रेसिबल होती हैं, मतलब इनको हम दबा करके किसी एक चीज में फिट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि आपके घरों में एलपीजी पाया जाता होगा और इसमें जो गैस है वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस मतलब जो गैस सिलेंडर के अंदर भरी होती है, ध्यान से समझिएगा, बहुत स्ट्रांग होता है उसकी बॉडी, सिलेंडर की बॉडी बहुत स्ट्रांग होती है। क्यों? क्योंकि उस गैस को हम उसके अंदर प्रेशर डाल के भरे होते हैं। ठीक है, कैसे भरे होते हैं? प्रेशर डाल के। तो जब हम प्रेशर डालते हैं तो वो गैस किस फॉर्म में आ जाती है? लिक्विड फॉर्म में आती है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये जो गैस हमारे घरों में यूज होती है ये कौन सी गैस होती है। ठीक है, तो आपको मुझे बताना है, फटाफट बताइए। मैं at the end of the video मैं आपको जरूर कोशिश करूंगा, अगर मुझे याद रहा तो मैं बता दूंगा। ठीक है, क्योंकि अभी तो आप फटाफट बताओ कि ये गैस कौन सी होती है या इसमें कौन सी गैस पाई जाती है या कौन सा इसमें हाइड्रोकार्बन पाया जाता है, ये आप बताओ। ठीक है, तो कॉम्प्रेसिबल होती है और इसको हम प्रेशर डाल के अंदर लिक्विड फाइड के रूप में रखते हैं और लगभग बड़े वाले सिलेंडर में 15.9 केजी का जो कॉम्प्रेसिबल होता है गैस वो भर लेते हैं। अगर हम कॉम्प्रेस ना करेंगे ना तो इसमें गैस बहुत कम आएगा, भले ही इसकी इसकी जो बॉडी होगी वो पतली बनाई जा सकती है। अच्छा, ये मोटी क्यों बनाई जाती है उसका भी तरीका समझो। जब इस गैस को, जैसे मान लो पहले आपके बर्तन में जब हमने नॉर्मली गैस भरा तो ये स्टेज में थी, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, और इसके ऊपर मैंने एक कंप्रेसर लगाया जिसको मैं ऊपर से दबा रहा हूं, ठीक है, मैं इस पे ऐसे हाथ लगा करके इसको दबा रहा हूं, ये नीचे की तरफ दब रहा है।
फिर दूसरी स्टेज आई जब इसको हमने कॉम्प्रेस कर दिया तो ये इतनी स्टेज में आ गई। जब हम प्रेशर डाल रहे हैं उस पर तो इतनी स्टेज में आ गई और ये फिर क्या किसमें बदलनी शुरू हो जाती है, आपके लिक्विड में यानी द्रव में चेंज होना शुरू हो जाती है। और जब ये द्रव में चेंज होती है तो इसके जो पार्टिकल्स होते हैं ये करीब आना शुरू होते हैं, ध्यान समझिएगा। और जब करीब आएंगे तो ये बॉडी के किनारे यानी जिस कंटेनर में हम इसको रख रहे होंगे इसके किनारे प्रेशर डालना शुरू करते हैं। तो अगर ये कंटेनर काफी हाई कैपेसिटी का नहीं होगा तो ये गैस जो होगी वो उसको तोड़ के बाहर आ जाएगी। एग्जाम्पल समझिए, जैसे आप गुब्बारा को भर देते हो हवा से और जब उस पर आप प्रेशर डालते हो गुब्बारे पे तो गुब्बारा की गुब्बारा तब तक सहता है जब तक उसकी सतह क्या होती है, सहने लायक होती है, वरना वो जिस जगह पे कमजोर पाएगा उसी जगह से वो गैस फट जाता है गुब्बारा, और गुब्बारा फट के बाहर आता है। क्या बाहर आता है? उसकी गैसेस। तो जब हम प्रेशर डालते हैं तो गुब्बारा फूट जाता है या फट जाता है। इसी वजह से जब हम इस पे प्रेशर डालेंगे तो ये जिस कंटेनर में रखी जा रही है वो फट जाएगा, ठीक है। और इसी वजह से ये जो सिलेंडर के बॉडी होती है उसके लोहे देखो कितने स्ट्रांग बनाए जाते हैं कि उसके कंटेनर में प्रेशर पड़े और वो फटे ना, ठीक है। तो कभी-कभी कुछ कमजोर सिलेंडर होते हैं जो आप सुने होंगे कि फट गए होंगे। तो दूसरी तरीके से ये भी होता है कि उनके गैस के बाहर आने की जो लीक होती है वो कहीं पतली सी हो जाती है और ये पूरा प्रेशर उसी लीक पे पड़ जाता है, जिसकी वजह से ये सिलेंडर क्या हो जाता है, फट जाता है। समझ में आई बात? तो एलपीजी जो होती है वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होती है। हाँ, मैं आपको बता दूं, मुझे याद याद है अभी तो मैं बता देता हूं, इसमें हम butane gas, butane hydrocarbon use करते हैं अपने एलपीजी में। याद रखिएगा इस चीज को, पूछा भी जाएगा जब हम हाइड्रोकार्बन पढ़ेंगे तो काफी डिटेल में मैं आप सबको समझाऊंगा। उसके बाद सीएनजी आता है, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस, जो कि आपके फ्यूल के लिए यूज होती है। किसके यूज होती है? फ्यूल के लिए। ऑक्सीजन सप्लाइड इन हॉस्पिटल, ये देखो ये ऑक्सीजन सप्लाइड होता है जो हॉस्पिटल में, उसको भी जिसमें रखा जाता है उसकी बॉडी, उसका कंटेनर काफी स्ट्रांग बनाया जाता है, क्योंकि हम ऑक्सीजन को लिक्विफाइड के लिक्विफाइड यानी कॉम्प्रेस करके रखते हैं, जिससे उसके पार्टिकल उस बॉडी के चारों तरफ प्रेशर डालना शुरू करते हैं और ये फटे ना, इसके लिए हम इस चीज को यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आए होंगी दोस्तों, और अगर अच्छे से आपको समझ में आई तो प्लीज एक बार जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो भी लोग पहली बार जुड़े हो वो अपना नाम और पोस्ट, चाहे वो उनकी prt की पोस्ट हो या tgt की पोस्ट हो, वो उसको लिखकर इस नंबर पे भेज सकते हैं। तब तक के लिए thank you, thank you so much.